हेलो गाइज इस वीडिया हम बात तरहें कि अगर आप एक यूट्यूबर हो या फिर वीडियो इडिनिंग करते हो काइन मास्टर में तो आपको अलवेज एक क्वेशन आता होगा कि भाई एक्सपोर्टिंग में बिट्रेट फ्रेम वेकरे क्या सेट करें कि जिससे एक्सपोर होते हैं जो नौर्मल सेटिंग्स होती है वह अपले करने के बाद जो क्वालेटी होती है उसके मुकाबले तो अगर चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दिजिएगा बेल आइकान को भी प्रेस कर दिजिएग तो गाइस यहाँ पर हम काइन मस्टर के स्क्रीन के उपर आगे तो अगर आपको यहाँ पर एडिटिंग करने तो आपको प्लस क्या कोन फ्यूबर दबाने के बाद रेशियो से लिए करना होता है तो यहाँ पर बहुत सारे रेशियो आ गए 1609, 9-16, 1-1 तो अगर आप यूट्यूब के उपर एडिटिंग करते हो तो आपको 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 1609 रेशियो ही पेस्ट होता आपके लिए तो मैं यहाँ पर उसको सेलेक करने के लिए फोटो ले लेता हूँ यहाँ पर मै आपको जो एक्सपोट सेटिंग है वो सिप क्या रखने तो यहाँ पर अगर यह जो मैं सेटिंग्स पताने होगी मैंने रिसेर्च करने के बात मुझे पता चले कि इससे जो वीडियो को लेट होते हो वह इंप्रोव हो जाती तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब यहाँ पर रखना है यहाँ पर कुछ टेन पॉइंट इटी के आसपास यहाँ टेन पॉइंट ही आपको रख देना है तो मैं यहाँ पर 10.80 के आसपास करता हूँ इसके बाद एक्सपोर्ट कर दे तो इससे फायदा क्या होगा इसे वीडियो की जो साइज है वह भी कम आएगी यहाँ पर वीडियो की जो क्वालेटी है वह भी इंप्रूव हो जाएगी तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर देना चैनल को सब्सक्र